नमस्कार आप मुझे देख रहे हैं MNS न्यूज लाइपर खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर लकडगंज स्तीत सो मिल में लगी आग 37 प्रतिश्टानों पर 2,99,000 का जुर्माना ट्रक चोरी में मिला चिंदवाडा का अपरादी आईए देखते हैं खबरे अविस्तार से लकडगंज स्तीत सो मिल में लगी आग लकडगंज स्तीत सो मिल में आग लग गई आग लगने की घटना बुदवार सुबह की है सो मिल में आग लगने का कारण अभी पता नहीं चल पाया है इसके साथ ही कितना नुकसान हुआ है इसकी जानकारी भी अभी सामने नहीं आई है आग पर काबू पाने के लिए दमकल की आठ गाडिया पोची है इस दोरान आग को बुजाने के प्रयास में दो फायर करमचारियों को चोटे आई है जानकारी के अनुसार फायर मैन प्रविन जाडे और सफाई कर्मी राजू अदमने की तबियत बिगडने की वज़ा से दो उनों को वर्दमान नगर स्थीत न्यू एरा अस्पताल में भरती किया गया अभी दोनों की हालत ठीक है तो वही दूसरे और 37 प्रतिष्टानों पर 2,69,000 का जुर्माना कोविड नियमों का उलंगन करने पर मनपा के न्यू सेंस डिटेक्शन स्कॉड ने मंगलवार को 37 प् प्रकाष डे मरे को सिल कर दिया गया लक्ष्मिनंगर जोन में 3%, 20,000 रुपे ढर्म पेट में 5,31,000 हनुमान नगर में 3,31,000 धन्तोली में 2,35,000 नेयरू नगर में 2,35,000 गांधिभाग में 10,35,400, सतरंजिपुरा में 2,30,200 रुपे आसि नगर में 1,000 से 10,000 रुपे वसुले तो वही तीसर ट्रक चोरी में मिला चिंदवाडा का अपरादी कपिलनगर पोलिस ने ट्रक चोरी में लिप चिंदवाडा के अपरादी को पकड़ा है आरोपी नवाज उर्फ नावित खान बड़े गाव उमरवाडा चिंदवाडा है एक मैं की रात कपिल नगर थाने के सामने पार्क अशोग पहाड़े रमाई नगर का ट्रक चोरी हो गया था पोलिस ने चोरी का मामला दर्ज कर सीसी टीवी के आदार पर जाच आरंब की ट्रक जबलपूर की दिशा में जाने का पता चला पोलिस गल उस मार्ग पर रवाना हुआ तो उन्हें ट्रक मिल गया उसमें नवाज सवार था उसने ट्रक चुराने की बात कबूली डीजल खत्म होने से वह ठेरना उसकी मजबूरी हो गई थी इसी वज़े से वह पोलिस के हा कर सकते हैं और उन पर भी खबरे देख सकते हैं लिंक ट्विटर हाइक इंस्टाग्राम पर भी आप हमारे खबरे देख सकते हैं आप हमारे चैनल को यूटूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूटूब पर सब्सक्राइब करना ना भूले अब फिलाल वक्ता चला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देखते हैं देश और दुनिया की तमाम कुछ खास कबर धन्यवाद